Game of bitcoin channel subscribe करिए और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट क्रिप्टो अपडेट्स के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका game of bitcoins की कॉइन खजाना सीरीज़ में। ये एक ऐसी सीरीज़ है जहाँ पे मैं ब्लॉकचेन के प्रोजेक्ट्स को रिव्यू करता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्लेलिस्ट जिसमें मैं 20 से ज़्यादा प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी रिव्यू कर चुका हूँ। तो पिछले प्रोजेक्ट्स अगर आप देखना चाहते हैं तो इस प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपको इस टाइप का कंटेंट पसंद है तो game of bitcoins का चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं रिव्यू करूंगा AION Network को। तो सबसे पहले देख लेते हैं कॉइन मार्केट कैप पे AION Network का क्या हाल है। तो AION इसका है करेंसी टिकर, रैंक नंबर 82 है इसकी कॉइन मार्केट कैप पे। पॉइंट वन थ्री सेंट चल रहा है इसका यूएसडी की टर्म्स में प्राइस। और सतोशी की टर्म्स में अगर बात करें तो 3703 सतोशी है इसका करंट प्राइस। दोस्तों, टोटल मार्केट कैप है 37 मिलियन डॉलर्स की। टोटल वॉल्यूम हुई है पिछले 24 घंटे में लगभग 2 मिलियन डॉलर की, सवा दो मिलियन डॉलर की। टोटल सर्कुलेटिंग सप्लाई है कॉइन की 274 मिलियन कॉइन्स की। तो स्पेसिफिकली अगर हम इसके प्राइस के बारे में बात करें तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि जनवरी में लगभग 10 डॉलर के ऊपर ये क्रॉस करके था, साढ़े दस डॉलर इसका प्राइस था 9 जनवरी 2018 को, यानी कि ठीक एक साल पहले। और उसके बाद अब इसका प्राइस गिर के रह चुका है सिर्फ 13 सेंट। अगर हम सतोशी की टर्म्स में देखें तो 3700 जो है इसका अभी का प्राइस, और जो पीक टाइम पे ये गया था लगभग 70,000 सतोशी, तो 70,000 सतोशी यानी कि 20 गुना अभी इसका प्राइस कम है। अगर आप इस कॉइन को खरीदना चाहते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट्स में कौन-कौन से एक्सचेंज पे अवेलेबल है। तो सबसे ज़्यादा दोस्तों बाइनेंस पे अवेलेबल है और सबसे ज़्यादा वॉल्यूम भी इसकी बाइनेंस पे ही है। और उसके अलावा दोस्तों आपको ये कॉइन बिटबॉक्स, बिटफॉरेक्स, बाइलैक्सी और क्यू कॉइन जैसी एक्सचेंजेस पे भी मिल जाएगा। तो दोस्तों AION Network आखिर में है क्या? तो ये है एक powerful platform for building decentralised applications. तो यानी कि इसका मेन पर्पस है AION Network का कि आप decentralized applications इस पर बना सकते हैं। अब दोस्तों decentralized एप्लीकेशन जो है वो इतनी ज़्यादा अभी तक पॉपुलर नहीं हुई है। जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर कैटेगरी है decentralized applications की वो है अभी गेम्स, और गेम्स में भी सबसे ज़्यादा चलता है यहाँ पे गैम्बलिंग। तो हालांकि decentralized applications डेवलप हो रही हैं, पर मेरे हिसाब से decentralized एप्लीकेशन जो सच में किक ऑफ करेंगी, सच में किक इन करेंगी, वो तब करेंगी जब जो ब्लॉकचेन के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं जब वो स्टेबल हो जाएंगे। तो हो सकता है उस चीज़ को भी बनने में लग जाए 6 महीने, 1 साल या 2 साल। तो जब तक पूरी की पूरी कम्युनिटी एक तरीके से आइडेंटिफाई नहीं कर लेती कि कौन सी ऐसी ब्लॉकचेन्स हैं जो सच में ट्रस्टवर्दी हैं, जिन पे बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शंस हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं, जिस पे ऑलरेडी लोग टेकअप कर रहे हैं decentralized applications डेवलप करना, उसके बाद ही decentralized applications एक बार फुल फॉर्म में आएंगी। उससे पहले जो है decentralized applications बनेंगी ज़रूर, बट उनको मेन स्ट्रीम में पिकअप करने में टाइम लगेगा। इसीलिए जो ऐसी ब्लॉकचेन्स हैं जो स्पेसिफिकली decentralized applications पे ही फोकस कर रही हैं, उनको पिकअप करने में थोड़ा टाइम लगेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि ये प्रोडक्ट्स जो हैं या प्रोजेक्ट्स जो हैं वो बेकार हैं। यहाँ पे पॉइंट सिर्फ यही है कि जो मार्केट है वो अभी उतनी मैच्योर नहीं है कि इन प्रोजेक्ट्स की जो रियल वैल्यू है, ट्रू वैल्यू है, उनको आइडेंटिफाई कर सके। अब दोस्तों AION Network जो है वो काफ़ी टेक्निकल प्रोजेक्ट है। decentralized एप्लीकेशन जरूर इसका एक फीचर है जिस पर डेवलप कर सकते हैं आप, बट इसका जो मेन खास बात मुझे वो लगी कि आप इसमें इंटर चेन ऑपरेटिबिलिटी कर सकते हैं। यानी कि अगर आपने एक एप्लीकेशन डेवलप करी AION Network पे तो उसको आप इथेरियम के साथ भी इंटीग्रेट कर सकते हैं, इथेरियम के साथ भी कम्युनिकेट करवा सकते हैं। तो ये है इनका मेन फीचर, यानी कि आप एक ब्लॉकचेन के साथ रिस्ट्रिक्टेड नहीं है, आपकी जो एप्लीकेशन है वो मल्टीपल ब्लॉकचेन्स पे, इवन कस्टम मेड ब्लॉकचेन्स पे भी चल सकती हैं। अब कुछ साल पहले दोस्तों आपको याद होगा कि जावा वर्चुअल मशीन, जावा का बहुत नाम था मार्केट में, जावा डेवलपर्स की बहुत ज़्यादा डिमांड थी। तो वो इसलिए हुआ था दोस्तों क्योंकि जो जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थी, जावा का जो प्लेटफॉर्म था वो बेसिकली प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट था, यानी कि वो आप मैक पे चला सकते थे, लिनक्स पे चला सकते थे, विंडोज़ पे चला सकते थे। तो इसलिए जावा सबसे ज़्यादा पिकअप किया था। अब यहाँ पे जो मेरे को मेन चीज़ लग रही है, AION के साथ भी वही होने वाला है, क्योंकि AION का है यहाँ पे ए वी एम यानी कि AION वर्चुअल मशीन। और क्योंकि इस ब्लॉकचेन का सबसे बड़ा फीचर है कि आप इस पे एप्लीकेशन डेवलप कर सकते हैं जो मल्टीपल जगह पे रन कर सकती है, मल्टीपल ब्लॉकचेन पे रन कर सकती है। तो ये बिल्कुल उसी टाइप की बात हो गई जैसे जावा वर्चुअल मशीन थी वो कहीं पे भी चल सकती थी, बिल्कुल वैसे ही AION वर्चुअल मशीन जो है वो किसी भी ब्लॉकचेन के ऊपर ऑपरेट कर सकती है। तो ये है इसका सबसे बड़ा दोस्तों स्ट्रॉन्ग पॉइंट। अब आप देख सकते हैं 2018 में ये ऑलरेडी ये चीज़ें कंप्लीट कर चुके हैं। फेज़ वन जो था इनका किलिमंजारो था, वर्चुअल मशीन था, AION इंटरचेन था, AION प्रूफ ऑफ वर्क है, AION कोर, AION एपीआई, तो ये ऑलरेडी सब कुछ लाइव है। फेज़ टू भी ये ऑलमोस्ट कंप्लीट कर चुके हैं, डेनाली इसका नाम है। AION virtual machine version one, AION scripting language, proof of intelligence consensus algorithm. अब जो मेन चीज़ है फेज़ थ्री वो है एवरेस्ट जो 2019 में एग्जीक्यूट होना है, और इसमें जो आना है participating network bridging, complete validator nomination, AION virtual machine version two इसका आने वाला है। तो फेज़ थ्री के बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा कि इसमें आप क्या चीज़ एक्सपेक्ट कर सकते हैं और ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, 2019 जो है AION Network के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, उसके बारे में हम थोड़ी देर में बात करेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं कि AION Network का जो है वो यूज़ केसेज इन्होंने क्या यहाँ पे दिए हुए हैं। तो पहला है सप्लाई चेन लॉजिस्टिक्स, जहाँ पे AION Network को आप यूज़ कर सकते हैं। इंटरनेट ऑफ थिंग्स में यूज़ कर सकते हैं, ऑनलाइन मीडिया मार्केट प्लेस में हो सकता है, फंड रेजिंग में यूज़ हो सकता है, यानी कि आप इसके ऊपर अपने आई सी ओज रन कर सकते हैं। तो AION Network की ब्लॉकचेन के ऊपर आई सी ओज भी रन हो सकते हैं। और जो पांचवा है वो है डिजिटल आइडेंटिटीज़। तो काफ़ी वाइड वैरायटी ऑफ चीज़ें हैं जो आप AION Network पे कर सकते हैं। और एक बार अगर इसके ऊपर DAPPS डेवलप होनी शुरू हो गई और मेन स्ट्रीम ने उसको अडॉप्ट करना शुरू कर दिया तो AION Network की डिमांड दोस्तों बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। अब AION Network पे एप्लीकेशन डेवलप करने के लिए ऑलरेडी एक प्रोडक्ट लॉन्च हो चुका है जिसका नाम है टाइटन स्वीट। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है इसकी वेबसाइट, ये भी स्पेसिफिकली AION डेवलपर्स ने ही क्रिएट किया है और ये full stack blockchain development tools हैं। आसानी से आप इस पर एप्लीकेशन डेवलप कर सकते हैं। यहाँ पे एक आई डी ई है जो आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप वेब पे भी रन कर सकते हैं, यानी कि आपकी ब्राउजर में चल जाएगा। आप देख सकते हैं बहुत ही सिंपल है। अगर आपने एंड्रॉयड एप्लीकेशंस डेवलप करी हैं, अगर आपने एंड्रॉयड स्टूडियो पे काम किया है या आईट्यून्स के लिए आपने एक्सकोड में काम किया है तो बिल्कुल वैसे ही ये काम करेगा। Compile, run, accounts, analysis, chat वगैरह है और ये है इसका कोड, कोड एडिटर है। तो मैं कहूँगा बहुत ही ईजी टू यूज़ और कन्वीनियंट यहाँ पे इन्होंने एडिटर एक प्रोवाइड किया है एप्लीकेशंस डेवलप करने के लिए। तो आप देख सकते हैं 2018 में AION Network कितना कुछ अचीव कर चुका है, कितना कुछ ऑलरेडी डेवलप कर चुका है।
और एक अच्छे प्रोजेक्ट की पहचान यही होती है कि प्राइस के ऊपर वो डिपेंडेंट नहीं होता, प्राइस चाहे जो मर्जी चल रहा हो, पर वो उनकी जो डेवलपमेंट है वो बैकग्राउंड में चालू रहती है। और यही केस मुझे देखने को मिल रहा है AION Network के साथ। अब साथ ही साथ यहाँ पे इनका एक विकीपीडिया है जहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने सब कुछ एक्सप्लेन किया है कि AION Network क्या है, इनकी मॉनेटरी पॉलिसी क्या है, AION coin कहाँ पे यूज़ होता है, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह, इसमें काफ़ी कुछ डिटेल में यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन है। अब दोस्तों जो इनका फेज़ थ्री है यानी कि एवरेस्ट जो 2019 में ये लोग डेवलप करने वाले हैं, उसमें जो मेन चीज़ होने वाली है दोस्तों, और वो बहुत जल्द होने वाली है, वो ये है कि आप अभी AION Network की AION कॉइन्स की mining कर सकते हैं, यानी कि प्रूफ ऑफ वर्क एल्गोरिथम पे चल रहा है। बट साथ ही साथ जब AION का एवरेस्ट वर्जन रिलीज़ हो जाएगा तो ये एक हाइब्रिड कंसेंसस नेटवर्क लॉन्च हो जाएगा। इसमें क्या होगा कि आप स्टेकिंग भी कर पाएंगे। तो दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखिए, AION Network पे जैसे ही स्टेकिंग इंट्रोड्यूस होती है, स्टेकिंग रिवॉर्ड्स के जैसे ही कैलकुलेटर सामने आएंगे, तो इस नेटवर्क की, इस कॉइन की बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ जाएगी। एटलीस्ट टेम्परेरीली बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा शूट कर सकता है। तो यहाँ पे मुझे एक रेडिट पोस्ट भी मिली है। अब जितने भी लिंक्स मैं डिस्कस कर रहा हूँ सारे आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो यहाँ पे लिखा है कि AION network will have two kinds of staking rewards. पहला होगा staking as validator on AION cross chain bridges और दूसरा होगा staking on AION one main chain, यानी कि this is coming in 2019 when consensus changes from proof of work in 2018 to delegated proof of stake hybrid in 2019। तो एग्जैक्ट डेट मेंशन नहीं करी गई है, पर AION Network पे 100% यहाँ पे स्टेकिंग लॉन्च करने का प्लान है। और जो दूसरी चीज़ है जिसके लिए हमें एक्साइटेड हो जाना चाहिए, अगर हम इनके AION के Twitter अकाउंट पे जाएंगे तो आप यहाँ पे जाके देखेंगे जनवरी नाइन्थ को इन्होंने एक रीट्वीट किया है। यहाँ पे इजीली इसको मिस किया जा सकता है, पर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये क्या है? Played Clash Royale on Clan Play app in a tournament, earned AION network mainnet coins and validated on a block explorer. It is real and it's happening soon, get hyped. तो यहाँ पे सिंपल सा फंडा है, एक क्लैन प्ले ऐप है जो AION Network के ऊपर डेवलप हुई है। ये ऐप बेसिकली क्या है, जो ऑलरेडी लाइव है, यानी कि आप गूगल प्ले स्टोर से इसको जाके डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आप टूर्नामेंट्स होस्ट कर सकते हैं, जिसमें आप जो मेजर गेम्स हैं, जो बड़े-बड़े गेम्स हैं, उनके टूर्नामेंट्स तक यहाँ पे होस्ट हो जाते हैं, जैसे फोर्टनाइट हो गया, पबजी हो गया, क्लैश रॉयल हो गया। और यहाँ पे जो चैलेंजेस होते हैं, अगर आप उनको जीतते हैं तो आपको बदले में मिलते हैं AION के कॉइन्स। तो आप बेसिकली अर्न कर सकते हैं, कैश अर्न कर सकते हैं, AION Network के कॉइन्स अर्न कर सकते हैं सिर्फ इस ऐप के थ्रू टूर्नामेंट्स में पार्टिसिपेट करके। इस ऐप के ऑलरेडी दोस्तों दो मिलियन यूज़र्स हैं, यानी कि जो भी इस ऐप को यूज़ कर रहे हैं वो हर एक बंदा AION Network के कॉइन्स अर्न कर पाएगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि गेमिंग एक बहुत पॉपुलर चीज़ है decentralized applications के लिए, और गेमिंग बहुत ज़्यादा लोग यूज़ कर रहे हैं, बेटिंग सबसे ज़्यादा है। पर यहाँ पे आप देख सकते हैं दूसरा यूज़ केस है वो है टूर्नामेंट्स का, जहाँ पे आप कैश अर्न कर पाएंगे। और दोस्तों इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस DApp का जो है ऑलरेडी डेमो हो चुका है CES में, यानी कि कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक शो जो लास वेगस में चल रहा था और कल ही उसका लास्ट डे था।
तो दोस्तों मैं तो ये कहूँगा कि AION Network में काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल है। 2019 इन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे स्टेकिंग लॉन्च हो जाएगी और ये ऐप्स AION Network पे जितनी भी ऐसी ऐप्स हैं वो लॉन्च हो जाएंगी। तो काफ़ी कुछ है AION Network में लुक फॉरवर्ड करने के लिए 2019 में। अब मैं आपसे यहाँ पे ये रिकमेंड करूँगा कि अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपनी रिसर्च इसमें खुद करिए। ये जो रिव्यू है ये कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है। बहुत सारा मटेरियल अवेलेबल है AION Network के बारे में, तो इसको पूरा डिटेल में स्टडी करिए और उसके बाद ही इन्वेस्ट करिए। तो दोस्तों ये था मेरा रिव्यू। अब आप मुझे बताइए कि नेक्स्ट मैं कौन सा कॉइन रिव्यू करूं अपनी कॉइन खजाना सीरीज में, नीचे कमेंट्स में लिख के जरूर बताइए। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ सेफ इन्वेस्टमेंट।